देश के सभी युवाओं को बहुत ही मशहूर स्पेस वैज्ञानिक एस nambi narayanan के बारे में पता होना चाहिए, उनके जीवन के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि एस nambi narayanan जी ने अपना पूरा जीवन देशभक्ति के राह में बिताई थी। इसलिए युवाओं को उनके जीवन से प्रेरणा मिल सकती है और देश के लिए कुछ करने की तमन्ना उनके अंदर जग सकती है। हेलो एवरीवन, मैं भास्कर आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल पर। आज हम मशहूर स्पेस साइंटिस्ट वैज्ञानिक एस nambi narayanan के जीवन के बारे में बात करेंगे और उनके जीवन की उपलब्धियां और उनके जीवन में बनी सभी घटनाओं के बारे में विशेष चर्चा करेंगे। nambi narayanan जी का जन्म केरल के छोटे से गांव में हुआ था। वे isro के क्रायोजेनिक डिवीज़न के हेड थे। मिशन मंगल आज से 20 साल पहले पूरा किया गया होता अगर उन पे देशद्रोही का इल्ज़ाम नहीं लगा हुआ होता। nambi narayanan जी पे देशद्रोही और जासूसी करने का इल्ज़ाम लगा था। सन उन्नीस सौ सत्तानवे में उनके ऊपर देशद्रोह का आरोप लगा था और उन्नीस सौ अट्ठानवे में सुप्रीम कोर्ट ने उनको बाइज्जत बरी कर दी थी क्योंकि वो पूरा आरोप निराधार था। nambi narayanan जी का जन्म एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। nambi narayanan जी बचपन से ही पढ़ाई में तेज थे और समझदार भी थे और उनका पत्नी का नाम मीना है और उनका लड़का एक बिजनेसमैन है और लड़की एक स्कूल में टीचर है। उन्होंने अपनी डिग्री तक की पढ़ाई त्रिवेंद्रम में की थी और देश भक्ति उनके अंदर शुरू से ही था। देश के लिए कुछ करने का जुनून उनके अंदर हमेशा से था। उन्होंने 1970 के दशक में ही तरल ईंधन रॉकेट टेक्नोलॉजी की शुरुआत की थी। वो जब ये काम कर रहे थे तब एपीजे अब्दुल कलाम जी ठोस मोटर्स का कामगिरी संभाल रहे थे। nambi narayanan जी की मुलाकात isro के चेयरमैन विक्रम साराभाई जी से तुम्बा तिरुवनंतपुरम में सन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था। उसके बाद उन्हें पेलोड इंटीग्रेटेड प्रोजेक्ट दिया गया था जो उन्होंने बखूबी निभाया था। और उन्होंने वर्ष 1969 में उच्च शिक्षा लेने के लिए प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया था। उनको नासा के द्वारा फेलोशिप भी दिया गया था। उन्होंने 10 महीने के भीतर ही प्रोफेसर क्रोकोलुकी के साथ अपना एमटेक का रिसर्च पूर्ण किया और अमेरिका में अच्छे अवसर मिलने के बावजूद उनके अमेरिका में एक जॉब की ऑफ़र भी की गई थी, लेकिन उन्होंने वो ठुकराया और भारत आने का पसंद किया। 1994 में उनके ऊपर दो कथित महिलाओं द्वारा ये आरोप लगाया गया था कि नारायण जी ने क्या जानकारी लीक की है, उन्होंने देश की जासूसी की है करके। वो दोनों महिला का नाम था मरियम रशीद और हसन फौजिया।
1994 में उन पर लगे आरोपों के तहत उन्हें गिरफ्तार भी किया गया था। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में सीबीआई द्वारा उसके ऊपर जांच की गई थी। सीबीआई ने उनके ऊपर जांच किया था, पड़ताल की थी और उन्होंने दोषमुक्त उनको पाया था। उन्नीस सौ अट्ठानवे में ही सुप्रीम कोर्ट ने भी उन्हें दोषमुक्त जाहिर कर दिया था। उसके बाद वर्ष 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने केरल सरकार को मुआवजा Nambi Narayanan जी को देने के लिए फरमान किया था।
75 lakhs.
साथ ही में Nambi Narayanan जी की जि, जिन पुलिस अधिकारियों ने गिरफ्तारी की थी उनकी भी भूमिका क्या थी, उनका क्या इरादा था, क्या मंशा था, उनके बारे में भी जांच करने के लिए भी एक समिति की गठन की गई थी। उनके जीवन पर आधारित एक बायोग्राफिकल मूवी भी बनी है जिसका नाम है rocketry the Nambi effect. ये फिल्म सच्ची घटनाओं पर आधारित है, इसीलिए लोगों में इसे बहुत ही उत्साह मिल रहा है, लोग इसे देखने के लिए पसंद कर रहे हैं। उन्होंने पूरी ज़िंदगी देश की ईमानदारी से सेवा की थी, फिर भी उनके ऊपर गलत आरोप लगे थे और उन्हें बहुत परेशान किया गया था। पुलिस इंक्वायरी की गई थी जिसमें उन्हें बहुत टॉर्चर भी किया गया था। स्पेस टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में उन्होंने भारत का नाम ही रोशन नहीं किया था, लेकिन पूरी दुनिया भारत को एक फ़ख्र से नज़र से देखे वैसे काबिल बनाया था। वर्ष 2019 में उन्हें पद्म विभूषण अवार्ड से भी भारत सरकार ने सम्मानित किया था। उन्होंने विकास इंजन डेवलप किया था, उसी के लिए उन्हें पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था।
श्री शंकर लिंगम Nambi Narayanan विज्ञान एवं इंजीनियरिंग।
ये भी बड़ी ताज्जुब की बात है कि इतना बड़ा षड्यंत्र रचने वाले वो कौन थे, आज तक नहीं जान पाए। दोस्तों, मैं अंत में दो संदेश इस बात से मैं देना चाहूँगा। पहला है कि हमारे जीवन में कितनी भी तकलीफें आए या कितनी भी मुसीबत आए, उन्हें हमें डटकर सामना करना चाहिए, क्योंकि डटकर सामना करने वालों की हमेशा जीत होती है। दूसरा ये कि आपके जीवन में एक अच्छा दोस्त होना चाहिए, अच्छा ऐसा दोस्त जो हर मुसीबतों में आपका सा, साथ दे, आपको समझाए, आपको हर तकलीफ़ में रास्ता दिखाए। Nambi Narayanan जी के जीवन में उनकी पत्नी मीना जी उनके अच्छे दोस्त बन के रही थी, इसीलिए अंत में उनका विजय हुआ था। बस यही संदेश के साथ मैं भास्कर आपसे विदा लेता हूँ। Thank you, जय हिंद।